हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे सफलता अवश्य मिलेगी। आप सबके चेहरे पे मुस्कुराहट हो, आप सब स्वस्थ हो और मस्त हो। आप सब स्वस्थ रहेंगे, हम भी स्वस्थ रहेंगे। आप सबका सोल पर्पस पूरा हो, आप सबकी रीयूनियन हो, आप सबका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाए, आप सबकी इच्छाएँ पूर्ण हो। So my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. बस आप लोग पॉजिटिव रहें और जितना हो सके खुद को बैलेंस रखें और हमेशा स्वस्थ रहने की कोशिश करें। जब अपने माइंड को आप पूरी तरह पॉजिटिव बनाएँगे, आप खुद ब खुद ही स्वस्थ रहेंगे, खुश रहेंगे, क्योंकि आपका जो भी माइंड है बिल्कुल पीस में है, तो आप हर काम कर सकते हो और आगे बढ़ सकते हो। सबसे बड़ी बात बाबू की आप अपने माइंड को बिल्कुल पॉजिटिव रखें और माइंड सेट करें कि मुझे करना क्या है, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। क्योंकि सबसे बड़ी बात कि हमारे माइंड में जो भी निगेटिविटी रहती है हमारे पूरे बॉडी में फैल जाती है, जो कि तरह तरह की बीमारियाँ होती हैं। आपको यहाँ तक नहीं पहुँचना है, इस सेपरेशन डिप्रेशन से बाहर निकलना है, खुद के लिए जीना है। अगर आपके गोल्स हैं, आपको बहुत ऊंचाइयों को छूना है, या फिर खुद से प्यार करते हो, पेरेंट्स से प्यार करते हो, अपने बच्चे से प्यार करते हो, अपनी फैमिली से प्यार करते हो, तो खुद के लिए जीना सीखिए, खुद की कदर कीजिए, पहले अपने आप को बैलेंस कीजिए, सेल्फ लव कीजिए और अपने माइंड को बिल्कुल तरह सेट कीजिए। बाबू, ये काम करने से ही आप आगे बढ़ सकते हो। दुनिया में और कोई चाबी नहीं है आपकी खुशी का, बस आप और आप हो, आपका माइंड है, आपका खुद का विश्वास है। बस आप लोग खुद पर विश्वास करें और विश्वास के साथ ही आप आगे बढ़ें, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। हर चीज आपकी लाइफ में आपकी तरफ बढ़ सकती है। बस बाबू अपने माइंड को सेट कीजिए, ठीक है। तो डियर, ये है आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी। इस वक्त आपके पार्टनर आपको लोग क्या, आप लोग को लेकर क्या फील कर रहे हैं, क्या उनकी एनर्जी है इस वक्त, क्या सोच रहे हैं आपको लेकर। तो ये कलेक्टिव रीडिंग है, ये ऑल साइन के लिए है, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब के लिए है। बट आप लोग पॉजिटिव रहें। कलेक्टिव रीडिंग है, किसी को रेजोनेट करता है, किसी को नहीं भी करता है। लेकिन अगर नहीं भी करता है, ये पर्सनल रीडिंग नहीं है बाबू। पर्सनल रीडिंग जो लेते हैं उनके लिए अलग एनर्जी पर्सनल निकलती है और कलेक्टिव में हर की अलग अलग एनर्जी होती है। तो किसी को करती भी है रेजोनेट, किसी को नहीं भी करती है। बट आप लोग पॉजिटिव होकर गाइडेंस ले, हीलिंग ले और अपने आप को बैलेंस करें, ठीक है।
अगर मुझसे पर्सनल सेशन आपको लेना हो तो मेरे डायरेक्ट ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। गाइडेंस लेनी हो, हीलिंग करानी हो, एनर्जी चेक करानी हो, सेल्फ लव करना हो, चक्रास बैलेंस कराना हो, कहीं आप स्टक हो, परेशान हो और नहीं निकल पा रहे हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरे सेशन के चार्ज होते हैं तो मेरे ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है बाबू, तो चलिए अब आपके पार्टनर की एनर्जी इस वक्त क्या है, क्या सोच रहे हैं। सबसे बड़ी बात, आज पूर्णिमा भी है और बाबू आप लोग की भी एनर्जी ऊपर नीचे हो रही है, उसी प्रकार आपके पार्टनर की भी एनर्जी ऊपर नीचे हो रही है। ठीक है, लेकिन मेरे कुछ व्यूअर से उनके पार्टनर की कांटेक्ट हो रही है, बात हो रही है, लेकिन क्लियर आपसे वो बोल नहीं रहे हैं। कभी चुप बैठते हैं, कभी आपसे बात करते हैं, लेकिन आपसे क्लियर नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, उनकी भी एनर्जी है और आपके पार्टनर इस वक्त जो सोच रहे हैं, ये दो तीन तरह की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की है। तो पहले मैं देख रही हूँ कि आपके पार्टनर आपको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा मिसिंग एनर्जी है। मेरे कुछ व्यूअर्स भी मिस कर रहे हैं अपने पार्टनर को। और मैं यहाँ बोलना चाहूंगी कि प्लीज आप अपने हेल्थ पर थोड़ा ध्यान दें। मेरे कुछ व्यूअर्स की हो सकती है एनर्जी डाउन हो सकती है और हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, तो प्लीज आप अपने हेल्थ पर ध्यान दें, खुश रहें। खुश जितना रहेंगे आप पॉजिटिव रहेंगे, आपको कोई हेल्थ इशू नहीं होगा। आप लोग अपना हेल्थ पर जरूर ध्यान दें, क्योंकि मैं देख रही हूँ बहुत मेरे व्यूअर्स सोलमेट जर्नी में है, ट्विन जर्नी में है, तो ये एनर्जी आज की थोड़ी सी हैवी भी हो सकती है, किसी की हाई भी हो सकती है। तो आप लोग अपना बैलेंस कर कर चलें, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा आपके पार्टनर की मिसिंग एनर्जी दिख रही है, क्योंकि बहुत ज्यादा है। और मैं यहाँ देख रही हूँ कि आप लोग कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट भी कर रहे हो। आप अपनी एनर्जी को बैलेंस करके रखना, आपकी एनर्जी डाउन नहीं होनी चाहिए। आपके पर्सन इस वक्त टूटा हुआ फील कर रहे हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी है। वो शायद आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनको लग रहा है कि अब चारों तरफ का रास्ता उनका अब बंद हो गया, मुझे नहीं दिख रहा है, क्योंकि उनके लाइफ में कुछ ना कुछ लॉस हो रहा है। लॉस मीन्स क्या, जैसे हेल्थ इशू हो सकता है, पेरेंट्स की हेल्थ इशू हो सकती है, खुद की हेल्थ इशू हो सकती है, फाइनेंस की प्रॉब्लम हो सकती है, कहीं से मन मुटाव हो चल रहा है, कहीं से कोई बात नहीं बन रही है, तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन को लॉस फील हो रहा है। लेकिन कुछ के पार्टनर में ईगो भी है, ठीक है, वो आपसे उम्मीद कर कर बैठे हैं बाबू कि आप उन्हें कॉल मैसेज करो, आप उनको मनाओ। ये एनर्जी है कि आपने गलती किया है। अभी मैस्कुलाइन की ऐसी एनर्जी कि उन्हें लगता है कि आपने गलती किया, आपने इग्नोर किया है। तो देखिए सब तरह की एनर्जी है, लेकिन आपको बैलेंस करना, आपको उतना उस तरफ नहीं देखना है, बस अपनी हाई वाइब्रेशन में रहना है, खुद को हील करना है, अच्छे से मेडिटेशन करना है, अच्छे सॉन्ग सुनना है, स्पिरिचुअल सॉन्ग भी सुन सकते हो, फीलिंग्स ऑफ लव वाली सॉन्ग सुन सकते हो, क्योंकि आज आपको हील होना है। ठीक है, आज पूर्णिमा है, आप अच्छे मैनिफेस्ट कीजिए, पॉजिटिव रहें और हो सके तो आज नमक से आप जरूर नहाना।
घर की साफ़ सफ़ाई करना, ठीक है? ताकि जैसे जैसे गंदगी साफ़ होती है ना तो आपके माइंड की भी गंदगी जो भी थॉट निगेटिव वो खत्म होती है। जब आप कहाँ, जहाँ इंगेज होते हो और किसी चीज़ की सफ़ाई करते हो, तब आपकी माइंड भी थोड़ी सी साफ़ होती है, क्योंकि आप वहाँ फोकस करते हो जहाँ आप सफ़ाई करते हो, ठीक है? तो आप ये आज ज़रूर करना बाबू, ठीक है? तो मैं यहाँ देख रही हूँ कि कुछ ना थका हुआ फील कर रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम आपके पार्टनर के लाइफ में है, कुछ बर्डन भी है, लेकिन यूनिवर्स उनके ऊपर डंडे बरसा रहे हैं। ऐसा नहीं है, डंडे बरसा रहे हैं, दर्द है, सेपरेशन है, लेकिन वो देखने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। मैं यहाँ देख पा रही हूँ कि बहुत के पार्टनर आपसे बात भी कर रहे हैं, कॉन्टेक्ट कर रहे हैं, लेकिन क्लियर नहीं बोल रहे हैं, सस्पेंस है यहाँ, ठीक है, खुलकर कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं। लेकिन मैं देख पा रही हूँ कि ये बहुत ज्यादा अंदर से अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं यहाँ पे देख रही हूँ फैमिली इशू बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, जो कि कहीं ना कहीं वहां दर्द है, पेन है, सेपरेशन है, लेकिन अगर पेरेंट्स हैं तो वो लेकर चलना चाहते हैं, उनको खुश भी करना चाहते हैं, लेकिन आने वाले टाइम में मुझे लग रहा है वो बैलेंस करेंगे, क्योंकि आपकी हाई वाइब्रेशन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कदम उठाने पे आपके पार्टनर को मजबूर करने वाली है। देखिए, कुछ ना कुछ कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन आपसे करना चाह रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं, खुद को रोक रहे हैं। कुछ के पार्टनर के लाइफ में टावर मूवमेंट आने वाला है, जिससे उन्हें ऐसा कुछ मतलब जॉब है, करियर, कुछ वो खोएंगे, या फिर आपकी एनर्जी ऐसी उन्हें फील होगी जैसे उनको लगेगा कि आपने उन्हें अब छोड़ दिया, अब वो आपको खो दिए हैं। ऐसी भी एनर्जी आपके पार्टनर की हो सकती है, क्योंकि वो देखने की कोशिश नहीं कर रहे हैं यूनिवर्स एंजल्स उनको क्या बोल रहे हैं, क्या पुश कर रहे हैं, उनका ईगो जो है उनको सोचने नहीं दे रहा है और आपकी तरफ बढ़ने भी नहीं दे रहा है। लेकिन मिसिंग एनर्जी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा मिसिंग एनर्जी है। तो मैं यहाँ बोलूंगी कि आप बहुत खूबसूरत हो, आप अपने लिए जीना सीखो। जब खुद के लिए जियोगे तो आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। लेकिन देखिए, मैं यहाँ बोल देती हूँ कि जब आपको कोई भाव नहीं दे रहा है, आपको इग्नोर करना है, उस वक्त अपने आप को बैलेंस कर लीजिए, ठीक है, एकदम से बैलेंस कीजिए। ना उनसे बात करना है, ना ही उनका स्टेटस देखना है, ना ही उन्हें कॉल मैसेज करना है। जब आप इतना में बैलेंस करने लगते हो तो आपके अंदर का will power बढ़ता है, दिन पर दिन आप स्ट्रांग होते जाते हो। तब ये एनर्जी उनके तरफ जाती है कि आप उन्हें पैम्पर क्यों नहीं कर रहे हो, आप उनका ख्याल क्यों नहीं कर रहे हो, आप कहाँ बिजी हो, आप क्या कर रहे हो। और बहुत के पार्टनर के ये दिल दिमाग में चल रहा है जिन्होंने जिन्होंने अपने ऊपर बैलेंस किया हुआ है, ठीक है। तो आपसे उम्मीद कर कर कुछ के पार्टनर बैठे हैं कि आप उन्हें कॉल मैसेज करो, आप उनको मनाओ, क्योंकि आपकी वो कमजोरी को जानते हैं कि आप उनसे बेशुमार प्यार करते हो, अनकंडीशनल लव करते हो। लेकिन ऐसा नहीं है, जब आदमी का दिल दुखता है, जब एक अपमान को याद करता है कि मेरे साथ किसी ने क्या किया और मुझे क्या करना चाहिए, मैं कौन हूं, मेरे लाइफ में भी खुशियां आनी चाहिए, मैं डिजर्व करती हूँ, मैं करता हूँ तो मैं खुद के लिए जी सकता हूँ। ये बताइए कि आपके पार्टनर अगर फैमिली में बिज़ी हैं, अपने फैमिली, अपने बच्चे अगर मैरिड हैं, आपके पार्टनर किसी के साथ हैं, तो अपने लाइफ में कहीं ना कहीं वो जीने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अपनी फैमिली, अपने बच्चे, अपने पेरेंट्स, अपने परिवार के लिए वो जी रहे हैं, ठीक है, लेकिन आप उनके दिल दिमाग में हो, लेकिन आपके लिए क्या? आप अभी दर्द सेपरेशन में हो, इसीलिए यूनिवर्स आपको दर्द सेपरेशन दिया कि खुद के लिए जियो, जो तेरी कदर कोई नहीं करता है बेटा, तो खुद के लिए जिए, तेरा सम्मान बढ़ेगा, तेरा अपमान हुआ है तो तेरा सम्मान भी बढ़ेगा। इसलिए एंजल हम मुझे साइन देते हैं ताकि स्टेप बाय स्टेप हम बढ़ते रहें, कदम पे कदम बढ़ाते रहें और हम आगे बढ़ते रहें। इसलिए एंजल्स हमेशा हमें सपोर्ट करते हैं, हमें साइन देते हैं, बस उस चीज को फॉलो करना है। देखिए ऐसा नहीं है, बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ के फैमिली को छोड़ना उनके लिए थोड़ा सा मुझे लग रहा है थोड़ा डिफिकल्ट है, वो नहीं छोड़ना चाहते हैं और आपको भी नहीं छोड़ना चाहते, ठीक है, लेकिन वो आपके लिए सोचते हैं, खुद को बिजी करते हैं, क्योंकि आप उनके दिल और दिमाग में रहते हो। कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ निभा रहे हैं, कुछ के लिए बर्डन है, कुछ आपको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं, कुछ लोग ईगो में हैं जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है कि आपसे उम्मीद करके बैठे हैं कि आप उनको कॉल मैसेज करो, लेकिन आपको बहुत ज्यादा चेस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा चेस कर रहे हैं कि आप बिजी कहाँ हो। कुछ के पार्टनर को मैं देख रही हूँ बहुत ज्यादा अट्रैक्शन हो रहा है, फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज्यादा है, लेकिन आपके बदलाव से उनको बहुत ज्यादा जेलेसी हो रही है कि आप अपने आप को बदल दिए हो तो आप कहाँ बिजी हो। एक अट्रैक्शन है, वो जानते हैं कि आपकी तरफ बढ़ेंगे, आपको मनाएँगे और वो मान जाएँगे। वो आपको टच करना चाहते हैं, आपको फील करना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। कुछ के पार्टनर आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे से बात करेंगे, आपसे मिलने की बात करेंगे और कहीं ना कहीं आपके करीब आने की वो कोशिश करने वाले हैं। अभी मुझे लग रहा है ये एक दो दिन की एनर्जी ऐसी होने वाली है कि आपके पार्टनर को आपको लेकर बहुत ज्यादा फिजिकल अट्रैक्शन होने वाला है, लेकिन जेलेसी उनको बर्दाश्त नहीं होगी कि आप इग्नोर कर रहे हो, अपने ऊपर काम कर रहे हो, तो वो आपके तरफ कॉल मैसेज कर सकते हैं और अंदर से वो कुछ प्लानिंग भी कर रहे हैं, वो माइंड सेट कर रहे हैं कि आपके साथ कैसे बात करना है, कैसे मनाना है, क्या करना है, ठीक है। आपके पर्सन के बहुत, आपके पार्टनर जो हैं उनके लाइफ में दो चॉइस भी हो सकते हैं जहां वो कंफ्यूज भी है, ठीक है। ये सब के लिए नहीं है, कुछ के लिए है। मुझे लग रहा है कि दो चॉइस है, दो चॉइस में उस उस चॉइस को वो छोड़ना भी नहीं चाहते हैं। अभी वो उनको इग्नोर भी नहीं कर पा रहे हैं और आपके तरफ़ बढ़ना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ वो खुश नहीं है और उनको खुशी भी नहीं दे रहे हैं। वहाँ फाइटिंग चल रही है, मन मुटाव चल रहा है। अगर मुझे लग रहा है, अगर आपके पार्टनर किसी कार्मिक के साथ डील कर रहे हैं, किसी के साथ रह रहे हैं या फिर मैरिड हैं, अगर फैमिली के साथ हैं, तो हम बिल्कुल बैलेंस में नहीं है, डिस्टर्ब है और आपकी तरफ़ बढ़ना चाहते हैं हीलिंग के लिए। एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन है, अगर आपसे मिलते हैं तो आपसे धीरे धीरे बात करते हुए मिलना चाहेंगे और आपके करीब आने के लिए सोचेंगे। मेरे व्यूवर्स को मैं बोलना चाहूँगी कि आपकी एनर्जी है बाबू, तो ये आप एनर्जी पिक कर सकते हो कि आपके पार्टनर आपसे कैसे डील करते हैं, कैसे बात करते हैं, क्योंकि ये मैं देख रही हूँ कि बहुत मिक्स एनर्जी है और किसी की मिसिंग है, कोई जेलेसी फील कर रहा है, किसी को अट्रैक्शन है, किसी को ईगो है। तो दो, दो तीन तरह की एनर्जी मैं पिक कर पा रही हूँ। तो प्लीज़ मैं यहाँ बोलूँगी आप अपने बैलेंस में रहना। मेरे सारे व्यूवर्स को बोलूँगी अपने कदम सोच समझ कर बढ़ाना, ठीक है? क्योंकि मैं यहाँ देख रही हूँ कुछ लोग कहीं ना कहीं आप लोग बहुत जल्दी मान जाओगे, ऐसी भी एनर्जी है, ठीक है? वो आपको घुमाने ले जाना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, आपको मनाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन मुझे दिख रही है, ठीक है? लेकिन वो डिवाइन जो उनको मैसेज दे रहे हैं, एंजल्स मैसेज दे रहे हैं, उनको वो इग्नोर नहीं, इग्नोर कर रहे हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है और कहीं ना कहीं उनका दिल दुखा हुआ है। वो सिर्फ़ आपकी तरफ़ आएँगे और एनर्जी लेना चाहेंगे, फिर कुछ समय के बाद आपसे बात होती रहेगी, होती रहेगी, फिर अचानक से वो काम पर बिज़ी हो जाएँगे क्योंकि वो एनर्जी उनकी फुल हो जाएगी और आपसे दूर होंगे। लेकिन मैं फिर भी यहाँ बोलूँगी मेरे सारे व्यूवर्स को कि फिर भी अच्छा हो बुरा हो, आपके पार्टनर अच्छे से बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आप सबको बैलेंस बनाकर चलना है, क्योंकि मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है कि आपके पार्टनर उदास भी हैं क्योंकि उन्हें हीलिंग चाहिए, आपकी एनर्जी चाहिए। तो बहुत स्ट्रांग सबसे ज़्यादा मुझे दिख रहा है बाबू, एक अट्रैक्शन दिख रहा है जो आपकी तरफ़ बढ़ेंगे, आपसे बात करेंगे। लेकिन जिस, जिनके पार्टनर ईगो में है और ये सोचे कि आप उन्हें कॉल मैसेज करो, तो मैं यहाँ बोलूँगी बहुत सोच समझ कर बात करना, क्योंकि जहाँ बात होगी वहाँ झगड़े भी हो सकते हैं। इसलिए आप बैलेंस कीजिए, विश्वास कीजिए, आपके लाइफ में बहुत खुशियाँ हैं। मेरे कुछ व्यूवर्स की मैं देख पा रही हूँ, मेरे कुछ व्यूवर्स कुछ कार्मिक के साथ डील कर रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ बोलूँगी आने वाले टाइम में आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा होगा। इसलिए कि जब आप अपने ऊपर अपने ऊपर काम करते हैं तो आपके सारे ब्लॉकेज, सारे कर्मा रिलीज़ होते हैं, ब्लॉकेज हील होते हैं, तो सही दिशा, सही शिक्षा मिलती है और आपके लिए कोई सही पार्टनर, सही सोलमेट आपके लाइफ में आता है। ये मेरे कुछ व्यूवर्स की एनर्जी है।
कुछ लोग मैरिड भी हो सकते हैं, कुछ लोग अनमैरिड भी हो सकते हैं। तो मैं यहाँ देख रही हूँ आपके पार्टनर जैसे भी आपसे मिलना चाह रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ईगो किसी के पार्टनर का कम नहीं हो रहा है, वो आपसे कॉल मैसेज उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन आप बैलेंस में रहना, क्योंकि जितना आप बैलेंस करोगे हार कर वही आपकी तरफ कॉल मैसेज करेंगे। कुछ वन वीक के अंदर कुछ के पार्टनर आपसे मिल सकते हैं, बहत्तर घंटे के अंदर आपके पार्टनर, कुछ के पार्टनर आपसे मिलने की कोशिश करेंगे, आपके साथ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करेंगे, आपको मनाने की कोशिश करेंगे। कुछ के पार्टनर आपको ट्रैवल पर ले जाना चाहेंगे और बयालीस घंटे के अंदर बहुत लोगों को कॉल मैसेज भी रिसीव होने वाला है। लेकिन मैं यहाँ बोलूंगी जिसके पार्टनर कॉल नहीं कर रहे हैं तो प्लीज आप अपने ऊपर बैलेंस करना, क्योंकि अगर आप अपने तरफ से करोगे तो वो इग्नोर भी कर सकते हैं, जल्दी जवाब नहीं दे सकते हैं, जिससे आपका सेपरेशन दर्द बढ़ेगा, सोचने लगोगे, हेल्थ प्रॉब्लम होगी। तो मैं यहाँ यही आपको समझाना चाहती हूँ कि जब वो कॉल करते हैं तभी आप कॉल करें। अगर आप बैलेंस में हो, अगर आप समझ सकते हो कि मैं कुछ भी बर्दाश्त कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, तब जाकर आप कॉल मैसेज आप कर सकते हो, नहीं तो आप मत करना, ठीक है। खुद से प्यार कीजिए। ये मिक्स एनर्जी है, तो बहुत ज्यादा मिसिंग एनर्जी आपके पार्टनर की अट्रैक्शन है, आपकी तरफ बढ़ भी रहे हैं, बात भी कर रहे हैं, लेकिन जिसकी एनर्जी है बाबू आप लोग पिक कर लीजिए। अगर आपको खुश रहना, आगे बढ़ना है और अपने नजरिए को चेंज करना है तो सेल्फ लव जरूर करें बाबू। मेडिटेशन एक ऐसी हम लोग के लिए, मेडिटेशन एक ऐसा रास्ता है जहां हमें खुद को हील करना पड़ता है, पॉजिटिव रहने को, मतलब पूरी तरह एंजल्स मुझे गाइड करते हैं कि मुझे पॉजिटिव रहना है, हील होना है। और जब लाइफ हमारा चेंज होता है तो दुनिया को हम उस नजरिए से देखते हैं ना कि सच में अगर दुनिया को हम देखने लगे तो कितनी खुशियां हैं और कितने गम हैं, हम कंपेयर करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो जब हम खुशियां देखना शुरू करते हैं हम उस ओर भागते हैं और पेन, दर्द और गम को पीछे छोड़ देते हैं। आपके लिए लाइफ में खुशियां, बस आपको उस तरफ जाना है बाबू। मैं इसलिए आपको गाइडेंस देती हूँ कि एनर्जी तो चेंज होती है बाबू, हर समय हर सेकंड पे चेंज होती है, बट आप लोग को अपने ऊपर काम करना है, अपने अपनों का ख्याल रखना है। अगर आपके बच्चे हैं उन पर फोकस करना है, उनके करियर पर फोकस करना है, अपने करियर के ऊपर फोकस करना है, आपको अपने गोल्स पर फोकस करना है। अपना टाइम को वेस्ट ना करें। समय किसी लिए नहीं, समय किसी लिए नहीं रुकता है, समय को हमें पकड़ना होता है। तो प्लीज आप देख लीजिए आपके पार्टनर की मिसिंग एनर्जी है। अगर आपको कॉल मैसेज रिसीव भी होता है तो मेरे कमेंट में भी लिखिए। अगर आपकी एनर्जी ये पिक हो रही है बाबू तो मेरे कमेंट में लिखिए। और ग्रेटिट्यूड जरूर यूनिवर्स एंजल्स गॉड को दे और फॉरगिव करें, निगेटिविटी को let go करें। तो मैं यही दिल से दुआ करती हूँ कि आप लोग पॉजिटिव रहें, खुश रहें, और आपकी रीयूनियन भी हो, आप लोग का गोल्स भी पूरा हो। तो चलिए डियर, ये थी आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ dear. So God bless you and thank you.